नमस्कार, मैं हूं सिमरन संधू। BVM NEWS की खास पेशकश में आपका स्वागत है, जिसका नाम है साहिब बचा लो RAIN BASERA. यानी कि रैन बसेरों की दयनीय हालत को लेकर रैन बसेरों की तस्वीरों से रूबरू करवाऊंगी। सर्दी ने दस्तक दे दी है। सरकार ने फुटपाथ पर सोने वाले लोगों के लिए रैन बसेरों का इंतजाम करने के निर्देश भी दे दिए हैं, जिनके तहत फरीदाबाद में बने हुए बेसहारा व बेघरों के लिए रैन बसेरों को खुद सहारे की जरूरत है। रियलिटी चेक करने पर पता लगा कि जनता कॉलोनी में निगम की ओर से बने स्थानीय रैन बसेरों से तो अभी तक ताला ही नहीं हटाया गया है, जहां रात को सर्दी से ठिठुरते हुए बेसहारा लोग आते हैं और रैन बसेरे में ताला लगा हुआ देखकर वापस लौट जाते हैं। साहिब जरा आप भी देख लीजिए। अगर आप फरीदाबाद शहर में बेसहारा और बेघर हैं तो ध्यान रखें, किसी रैन बसेरे की सहायता लेने से पहले आपके पास आपकी पहचान बताने वाला कोई सरकारी पहचान पत्र होना जरूरी है। ऐसा कहना है रैन बसेरे पर तैनात सुरक्षाकर्मी का, जिसे ऊपर से आदेश मिले हुए हैं। फरीदाबाद शहर में सात RAIN BASERA बनाए गए हैं, जिनमें से नगर निगम द्वारा दो और रेड क्रॉस की तरफ से पांच चलाए जा रहे हैं, लेकिन इनकी हालत खराब है, जिनमें रैन बसेरों में पर्याप्त सुविधाएं नहीं हैं। ऐसे में बेसहारों के लिए खोले गए इन रैन बसेरों को खुद सहारे की जरूरत है। राज्य के मुख्य सचिवों को रैन बसेरों को ठीक करवाने के लिए निर्देश दिए हैं। इनके अनुसार जरूरत की सुविधा मुहैया कराने को कहा जा चुका है। इसके बावजूद इन रैन बसेरों की कहानी अधिकारियों और बेसहारों के प्रति संवेदनहीन बन चुके सरकार का चेहरा पेश करती है।
सर्दी का आगाज शुरू हो चुका है। ऐसे में जो बेसहारा लोग हैं वो RAIN BASERA का सहारा लेते हैं। ठंडियाँ इतनी बढ़ जाने के कारण RAIN BASERA में आकर के लोग जो बेसहारा हैं, जिनके पास रहने को घर नहीं है, वो लोग RAIN BASERA में आकर के सर्दियाँ काटते हैं। पर ऐसे में देखा जाए तो रैन बसेरों पर ताले लगे हुए हैं। ऐसे में रैन बसेरों के जो बोर्ड हैं उन पर लिखा होता है कि जो बेसहारा लोग हैं वो इस सेवा RAIN BASERA की सेवा का लाभ उठाएं। ऐसे में जब ताले लगे हों, कैसे बेसहारा लोग इन रैन बसेरा बसेराओं की जो सेवा है उनका कैसे लाभ उठा सकते हैं? क्या ताला तोड़ करके लाभ उठाएं या दीवार तोड़ करके? ऐसे में ठिठुरती ठंड में अगर जो किसी की मौत होती है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? अपने सहयोगी मोनू पांचाल के साथ मैं मुकेश राजपूत, BVM news Faridabad.
शहर में रेड क्रॉस और नगर निगम के अंतर्गत रैन बसेरों का जिम्मा आता है, जो कि सरकार के निर्देश पर कार्य करते हैं। इस साल अपनी जिम्मेदारी समझते हुए रेड क्रॉस फरीदाबाद के सचिव बीबी कथूरिया का क्या कहना है, जरा आप भी सुन लीजिए। फरीदाबाद के नगर निगम द्वारा फरीदाबाद के एक नंबर मार्केट बस स्टैंड के पास RAIN BASERA खोला गया था, जिसका पिछले कई महीनों से ताला खुल ही नहीं रहा है। स्थानीय लोगों ने बताया कि इस रैन बसेरे का उद्घाटन बड़कल के विधायक सीमा त्रिखा ने किया था। इसके उद्घाटन के समय पर नगर निगम के कई अधिकारी मौजूद थे। उस वक्त कहा गया था कि ये RAIN BASERA गरीबों के लिए है, जिनके घर नहीं है वे भी यहाँ ठहर सकते हैं। इनके मुताबिक शुरुआत में तो कुछ दिन ये रैन बसेरे खुला रहा, लेकिन इसके बाद इसमें ताला जड़ दिया गया। ठंड की शुरुआत के बाद भी अभी तक बंद है। वहीं जब इस रैन बसेरे के अंदर जाकर देखा गया तो वहां की हालत खराब थी। टॉयलेट में पानी की कोई व्यवस्था नहीं थी और किसी भी बाथरूम में नल की टंकी नहीं लगी हुई थी। रैन बसेरे के आसपास के लोगों ने आकर इसे अपना शौचालय बना लिया है और मार्केट के लोगों ने अपनी गाड़ी खड़ी करने की पार्किंग। आसपास के लोगों ने बताया कि यहाँ पर मार्केट है और मार्केट के लोग यहाँ पर अपनी गाड़ियां खड़ी करते हैं। उन लोगों ने इसे पार्किंग बना दिया है और कोई भी आता है अपनी गाड़ी यहीं खड़ी कर कर चले जाता है। इतना ही नहीं, इसमें बने महिलाओं और पुरुष के टॉयलेट के दरवाजे टूटे हुए हैं, जो अंदर के क्या हालात हैं बताने के लिए काफी है।
यहाँ रैन बसेरे में यहाँ पे बाहर लेटे हैं, अंदर क्यों नहीं जा रहे?
भीख मांगता हूँ। अंदर कोई रास्ता नहीं है,
कब से?
बहुत पहले से है।
अच्छा, ये खुलता है कभी?
ये हमने खुलता हुआ नहीं देखा, खुलता होता तो हम अंदर सोते हैं, तो हम बाहर सोते हैं।
बाहर सोते हो?
हाँ जी।
नहीं तो ये कब, जब से बना है तब से कभी नहीं खुला?
नहीं।
लोग यहीं पे बाहर सोते हैं जो गरीब आदमी बेचारे इसे।
ये हम तीन चार आदमी हैं गरीब जो भीख मांगते हैं।
हाँ।
वो अभी मंदिर में बैठे हैं, मैं भी अब वहीं जाऊँगा अब।
तो ठंडा ये ठंडी शुरू हो गई है रात।
ठंडी चालू हो गई है, हम पे एक कम्बल है। दुनिया देगी, पब्लिक देगी तो ले लेंगे, ओढ़ लेंगे हम।
हम्म।
अब आपको रैन बसेरों की हकीकत से रूबरू करवाते हैं। बेसहारा और बेघरों के लिए सुविधा देने वाली सरकार में रैन बसेरों के जरिए कितने लोगों की सर्दी बच रही है, जरा आप भी देख लीजिए। वहीं फरीदाबाद के न्यू जनता कॉलोनी में बने रैन बसेरे का रियलिटी चेक किया गया। यह RAIN BASERA 1 जनवरी 2013 को खोला गया था, जिसका उद्घाटन पूर्व सांसद अवतार सिंह भड़ाना और रोहतक के सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने किया था। फिलहाल हालत यह है कि दरवाजे पर लिखा हुआ है कि सरकार द्वारा बनाए गए बेसहारा लोगों के लिए रैन बसेरे का लाभ उठाएं, मगर रैन बसेरे का ताला तक खोला नहीं है। अब साहिब आप ही बताएं कि बेसहारा लोग रैन बसेरे का लाभ ताला तोड़कर उठाएं या फिर दीवार तोड़कर। बेसहारों को मुंह चिढ़ाते हुए शहर के इस रैन बसेरे में पार्किंग व्यवस्था बनी हुई है। अंदर रैन बसेरे की हालत तो ना ही देखे तो ही बेहतर होगा साहेब। चारपाई टूटी हुई है तो रजाइयां धूल से लिप्त हैं और फर्श पर गंदगी का अंबार लगा हुआ है।
जी जनता कॉलोनी में RAIN BASERA बना हुआ है, हालत बहुत ख़राब है, ऐसा क्यों?
हाँ जी, देखा है, मेरा घर उसी साइड में, मैं आता जाता हूँ, देखा हो तो बंद ही रहता है जी, ख़राब है।
ठंड का समय है, लोग मुसाफिर आते जाते रहते हैं, क्या वहाँ पर कभी देखा आपने वहाँ पर रहते हुए लोगों
नहीं जी, मैंने कभी नहीं देखा, बंद ही देखा मैंने तो, और बहुत बुरा हाल है वहाँ तो, और जानवर भी घूमते हैं वहाँ पे, तो बंद ही हो तो कभी मैंने कभी देखा नहीं कि कोई वहाँ सो रहा हो या साफ सफाई हो।
कोई देखने कोई देखने वेखने देखने वेखने के लिए कोई आता है वहाँ पर?
नहीं, कोई नहीं जी, मैंने नहीं देखा।
कोई कभी भी आता हो देखने कोई अधिकारी?
नहीं, वहाँ पे कोई रहता ही नहीं है वहाँ पे, जानवर रहते हैं वहाँ, जानवर घूमते, गंदगी हुई पड़ी है वहाँ पे, कोई आता जाता नहीं,
अधिकतर क्या रहता है, वो बंद ही रहता है?
बंद ही रहता है जी, बंद ही देखा हमने तो।
अब सर्द का समय है, सर्दी हो गई है।
सर्दी का समय उसको खोल के साफ सफाई होनी चाहिए, किसी न किसी ड्यूटी होनी चाहिए कि जो गरीब आदमी है, रिक्शे वाले हैं या आने जाने वाले, उनके लिए कुछ सुविधा हो। RAIN BASERA सरकार ने स्कीम चला रखी तो उसमें कुछ हो तो सही।
जिले में रेड क्रॉस की तरफ से रेड बस टोटल सात इसमें लगाए जा रहे हैं, सात हो रहे हैं, जिसमें प्रॉपर रेड क्रॉस से ये पाँच चल रहे हैं, दो नगर निगम के थ्रू चल रहे हैं। जैसे नशा मुक्ति केंद्र सेक्टर चौदह में है और रेड क्रॉस सोसाइटी का बेसमेंट का ऑफिस है, इसमें सेक्टर बारह में है। नारी निकेतन जी इसके इसके अंदर है, न्यू जनता कॉलोनी फरीदाबाद में, यहाँ नगर निगम के थ्रू है। और बाटा पुल के नीचे जो शंकर शिव शंकर सेवा दल की तरफ से लगाया जा रहा है, वो उस संस्था से किया जा रहा है। और ओल्ड फरीदाबाद स्टेशन के मोड़ पर मथुरा रोड पर इसमें एक RAIN BASERA है, वो साईं स्लम संस्था की तरफ से और रेड क्रॉस की तरफ से वहाँ पर चल रहा है। आज शाम को दो सेंटर ये स्टार्ट कर लेंगे, खासतौर पर जो शिव शंकर के नीचे और मथुरा रोड पर वो स्टार्ट कर देंगे। फिलहाल सेक्टर चौदह में, बारह सेक्टर में और नारी निकेतन में स्टार्ट है।
बिल्कुल प्रॉपर तैयारियां हैं यहाँ।
हाँ जी।
दो और आप शुरू करने जा रहे हैं।
और अभी तक अभी तक कोई ऐसा वहाँ पर नहीं आया है कोई भी किसी RAIN BASERA में भी। ठीक है।
खतरे साहब, पिछले साल की अगर बात करें तो कितने RAIN BASERA चालू हालात में रहे थे पिछले साल और कितने लोगों ने इसका फ़ायदा उठाया?
पिछले साल सात RAIN BASERA में फरीदाबाद में चलाए गए थे रेड क्रॉस से और नगर निगम सहयोग से, और इसमें लगभग तीन हज़ार के करीब पार्टिसिपेट जो लोग थे इनमेट्स थे जिन्होंने इसका बेनिफिट लिया है।